मिठौड़ा आमसिंह प्रकरण के हत्याकांड के खुलासे को लेकर पांच दिन का दिया अल्टीमेटम। प्रदर्शनकारियों ने आरोपियों को गिरफ्तार करने की की मांग। सतीश कोम के महापड़ाव की चेतावनी। सिवाना के मिठौड़ा कृषि फार्म हाउस पर कांग्रेस नेता और पूर्व सरपंच आम सिंह के मर्डर को तेईस दिन बीत गए हैं, लेकिन पुलिस अभी तक हत्यारों को पकड़ नहीं पाई है। आक्रोशित समाज व स्थानीय लोगों ने मंगलवार को बाड़मेर कलेक्ट्रेट के आगे प्रदर्शन किया। महावीर पार्क के आगे आने जाने वाले रास्ते को बंद कर दिया। हालांकि 10 मिनट बाद रास्ता खोल दिया। यहाँ मौजूद लोगों ने कलेक्टर व एसपी को पांच दिन का अल्टीमेटम देते हुए कहा कि मर्डर का खुलासा करें, अन्यथा सतीश कोम के लोग महापड़ाव डालेंगे और इसकी सारी जिम्मेदारी प्रशासन की होगी। अब तक पुलिस की टीमें चार हजार मोबाइल लोकेशन खंगाल चुकी हैं और छह बार एफएसएल टीमों के ट्रेस आउट कर लेने के बावजूद भी हत्यारों को पकड़ नहीं पाई है। घटना के बाद दर्जन पुलिस की अलग अलग टीमें कई जगहों पर दबिश दी। इधर खुलासा नहीं होने पर समाज व ग्रामीणों में आक्रोश बढ़ता जा रहा है। मंगलवार को बाड़मेर सहित आसपास के जिलों से बड़ी संख्या में लोग महावीर पार्क पहुंचे। वहां से मौन रैली निकालकर जिला कलेक्ट्रेट के आगे प्रदर्शन किया। कलेक्ट्रेट गेट पर बड़ी संख्या में लोग जमा हो गए। वहीं कुछ लोगों ने महावीर पार्क के आगे आने जाने वाले रास्ते को बंद कर दिया। भाजपा नेता बोले, सरकार होने के बावजूद कांग्रेस कार्यकर्ता सुरक्षित नहीं। भाजपा नेता स्वरूप सिंह राठौड़ के मुताबिक आम सिंह कांग्रेस के नेता एवं वरिष्ठ पदों पर रह चुके थे। कांग्रेस की सरकार होने के बावजूद अपने कार्यकर्ता की रक्षा नहीं कर पाना ये बड़ी दुखद घटना है। पुलिस जांच कर रही है, लेकिन हमें नहीं लग रहा कि पुलिस के हाथ कोई ठोस सुराग लगा है। हालांकि पुलिस ने आश्वासन दिया है कि हम जल्द से जल्द इसका खुलासा कर आरोपियों को गिरफ्तार करेंगे। हमने ये भी कहा कि पाँच दिन में गिरफ्तारी नहीं हुई तो मजबूरन सतीश कोम के लोग सड़कों पर उतरकर महापड़ाव डालेंगे। आज बाड़मेर, जोधपुर, जैसलमेर, पाली और जालोर के लोग ज्ञापन देने के लिए आए हैं। कांग्रेस नेता बोले, प्रशासन को पाँच दिन का अल्टीमेटम दिया। कांग्रेस नेता पंकज प्रताप सिंह के मुताबिक आम सिंह की निर्मम हत्या की गई। सतीश कोम की एक ही मांग है कि मर्डर का खुलासा किया जाए। एसपी दस दिन का आश्वासन दिया था, लेकिन बाईस दिन बीत जाने के बाद भी खुलासा नहीं हुआ है। इससे लोगों में आक्रोश है। प्रशासन को पाँच दिन का अल्टीमेटम दिया है, मर्डर का खुलासा करें, अन्यथा जिला मुख्यालय या तहसील मुख्यालय पर बड़ा महापड़ाव देंगे। एसपी ने आश्वासन दिया है कि एसपी के नेतृत्व में एक अलग टीम और अधिकारी लगाकर खुलासा करेंगे। एसपी ने कहा कि हम खुलासे के बाद बहुत ही नज़दीक पहुंच चुके हैं। ये था मामला। कांग्रेस नेता और पूर्व सरपंच आम सिंह की मिठौड़ा कृषि फार्म हाउस पर छब्बीस जून की रात को अज्ञात बदमाशों ने गला काटकर हत्या कर दी थी। उसके बाद डॉग स्क्वाड व एफएसएल टीमों की लाख कोशिश बावजूद भी एक क्लू तक नहीं मिला है। वहीं पुलिस ने घटनास्थल पर लगे मोबाइल टावरों की रेंज में आने वाले करीब चार हजार मोबाइल की लोकेशन खंगाली, लेकिन ऐसा सबूत हाथ नहीं लगा जिससे जांच को आगे बढ़ाया जा सके। इसके अलावा एक दर्जन से अधिक संदिग्धों को हिरासत में लेकर भी पूछताछ की जा चुकी है।